नमस्कार, Next nine news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आज आखिरी दिन, लेकिन आज शिखर सम्मेलन में कुछ ऐसा हो गया जिसने हर किसी को हैरान कर दिया। दरअसल आपको बता दें कि तीन दिवसीय शिखर सम्मेलन जिसकी तैयारियां लंबे समय से चल रही थी, न केवल bharat mandapam को बहुत ही खूबसूरती के साथ सजाया गया, बल्कि आपको बता दें कि देश की राजधानी दिल्ली को भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है, जिसकी तारीफ हर जगह की जा रही है। मोदी सरकार की तारीफ की जा रही है, केंद्र सरकार की तारीफ की जा रही है, किस तरह से जी ट्वेंटी को और ज्यादा यादगार खास बनाने की सरकार ने यहां पर हर कोशिश की और कहीं ना कहीं वो दिख भी रही थी। लेकिन आपको बता दें कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से आखिरी दिन कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आई जिसके बाद अब केंद्र सरकार सवालों के घेरे में घिरती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि दिल्ली में बीते दो दिनों से लगातार बारिश हो रही है। बारिश के चलते दिल्ली के कई इलाकों में बुरी तरह से पानी भर गया और बारिश के कहर से bharat mandapam भी नहीं बच पाया। दरअसल आपको बता दें कि bharat mandapam में भी पानी भर गया, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही हैं और अब इन तस्वीरों को लेकर राजनीति भी हो रही है। हमेशा से बीजेपी और कांग्रेस के बीच जुबानी जंग देखने को मिली और एक बार फिर से कांग्रेस को मौका मिल गया बीजेपी को घेरने का। आपको बता दें कि bharat mandapam में भरे पानी की तस्वीरें जब सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो कांग्रेस ने एक बार फिर से मोदी सरकार पर हमला बोल दिया। हमला बोलते हुए दावा करती हुई कांग्रेस नजर आई कि विकास तैर रहा है। अब सवाल लगातार ये उठ रहा है कि प्रकृति की मार ने कहीं ना कहीं एक बार फिर से भारत देश की सरकार को सवालों में घेरने का काम कर दिया। अब सवाल ये उठ रहा है कि bharat mandapam की जो तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं उसके लिए आखिरकार जिम्मेदार कौन है, प्रकृति की मार या फिर वाकई में लापरवाह सरकार? ये सवाल लगातार उठता हुआ नजर आ रहा है। आपको क्या लगता है? आप भी अपनी राय इस मुद्दे पर खुलकर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर रख सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Next nine news. नमस्कार।